जीवन को सुंदर, संस्कारित और आंतरिक रूप से समृद्ध बनाने के लिए आज हम एक ऐसी शक्ति से रूबरू हो रहे हैं जिस शक्ति का नाम है अवचेतन मन की शक्ति। कौन सी शक्ति? अवचेतन मन की शक्ति। हमने ये बात अनेक बार सोची है, समझी है कि इंसान का मन ही इंसान के जीवन का ब्रह्मा है, हमारा मन ही हमारा विष्णु है और हमारा मन ही हमारा शिव है। हमारा मन ही हमारा मीरा है और हमारा मन ही हमारा महावीर है, हमारा मन ही हमारा बुद्ध है, हमारा मन ही हमारा राम और कृष्ण है। हमारा मन ही हमारा मोहम्मद है, हमारा मन ही हमारा जीसस है, हमारा मन ही हमारा सुकरात है। मन अगर सत्य से प्रेम करने लग जाए तो मन सुकरात बन जाता है, मन भक्ति से जुड़ जाए तो मन मीरा हो जाता है, मन अगर मौन हो जाए तो मन महावीर बन जाता है। मन अगर निर्मल हो जाए तो मन ही मंदिर बन जाता है, मन अगर खराब हो जाए तो यही मरघट और कब्रिस्तान बन जाता है। मन का एक विकल्प मंदिर है और मन का दूसरा विकल्प मदिरालय है। एक मन अगर मूर्छित हो जाए तो मदिरा की तरफ बढ़ता है, मन अगर जागृत हो जाए तो मन मंदिर की तरफ बढ़ना शुरू हो जाता है। मन ही देवता, मन ही मंदिर, मन से बड़ा न कोई। जब मन उजियारा जब जब फैले तब उजियारा होए। इस उजले दर्पण पर प्राणी धूल न जमने पाए। तोरा मन दर्पण कहलाए और मोरा मन दर्पण कहलाए। भले बुरे सारे कर्मों को देखे और दिखाए, तोरा मन दर्पण कहलाए। जब भी झांकते हैं अपने अंतर मन में तो सौ सौ किस्से नजर आते हैं अपने ही मन में। आज हम रूबरू हो रहे हैं मन के उस गहरी चीज से जिस हम सामान्य मन से परिचित हैं, जिसको हम कहते हैं ये कल्पना कर रहा है, ये विचार कर रहा है, ये विकल्प कर रहा है, ये स्मरण रख रहा है, ये किसी भी चीज को ग्रहण कर रहा है, ये किसी भी चीज का त्याग कर रहा है। ये मन का स्थूल रूप है, सामान्य रूप है। आज हम जिस मन से रूबरू होंगे वो मन के भीतर छिपे हुए मन का रूप है।
जब सोचो कि हमारे इस चेतन मन की इतनी शक्ति है कि ये रॉकेट से भी ज्यादा तेज गति से चल सकता है, प्रकाश किरण की गति से भी ज्यादा तीव्र गति इसकी बन सकती है। रॉकेट तो शायद पल भर में अमेरिका नहीं पहुंच सकता, पर मन हमारा पल भर में इंडिया से अमेरिका पहुंच सकता है। प्रकाश की किरण सूरज से निकले तो पल भर में धरती को टच नहीं कर सकती, पर हमारा मन अभी सोचे और पल भर में ये सूरज को भी छू करके आ सकता है। मन इतना विराट है, इतना गतिशील है, इतना शक्तिशाली है। पर जिस मन को हम शक्तिशाली और गतिशील मानते हैं, उस मन के भीतर एक सोया हुआ मन है जिसे हम कहते हैं अवचेतन मन, subconscious mind. आजकल मनोविज्ञान इस अवचेतन मन पर बहुत काम कर रहा है, पर मुझे ऐसा लगता है कि हजारों साल पहले हमारे ऋषि मुनियों ने, तीर्थंकरों ने, बुद्धों ने, अवतार पुरुषों ने हमारे अवचेतन मन पर बहुत अधिक काम कर लिया था। आप कैसे भूल जाएंगे उस हनुमान जी को कि कहते हैं कि उन्हें किसी ऋषि का श्राप मिल जाता है कि वो अपनी सारी शक्तियों को भूल जाएंगे। वो हनुमान जो सूरज को भी अपने मुंह में निगलने की क्षमता रखते हैं, वही हनुमान अपनी शक्तियों को भूल चुके हैं। पर क्या वो शक्तियां समाप्त हो गई? हम्म? नहीं हुई। वो शक्तियां कहीं समाप्त नहीं हुई, वो शक्तियां कहीं समंदर में जाके नहीं छिपी, किसी पाताल में जाकर के लुप्त नहीं हो गई, किसी आकाश में खो नहीं गई। वो शक्तियां उनके ही भीतर थी, पर केवल एक पर्दा आ गया और उस पर्दे के आने के कारण वो अपनी शक्तियों को भूल चुके थे। तो किसने जगाया उनकी शक्तियों को, बता सकते हैं? कहते हैं कि जामवंत जी ने आकर के उन्हें याद दिलाया और कहा कि जो हनुमान सूरज को भी निगल सकता था, आज क्या वो लंका तक जा नहीं जा सकता? क्या वो ये 200-400 योजन का समंदर पार नहीं कर सकता? हाँ, जामवंत जी ने उन्हें अंदर से जगाया। केवल वही काम किया जैसे कोई व्यक्ति सोया हुआ हो और दूसरा व्यक्ति उस पर के उसके मुंह पर जाकर के पानी के चार छींटे दे मारे तो आदमी झट से चौंक करके जग जाता है।
जागा कौन? आदमी खुद। जगने वाला कौन? आदमी खुद। केवल दूसरा निमित्त बन रहा है पर्दे को हटाने का। सोचो, आप रात को सोए थे, सोते समय तय किया था कि मैं सुबह छह बजे जगूँगा, अलार्म भी लगाकर सोए और सुबह ठीक छह बजे अलार्म बज भी गई, पर बंदा सोया था तब तो सोचकर सोया था कि छह बजे जगूँगा, पर सुबह उठते समय अंदर से कोई अवचेतन मन कह रहा है पड़ा रहना यार, क्यों फालतू उठना है, फिर उठ के वही इधर उधर धक्के खाना है, सोना यार, मस्ती लेना, आराम से सोया रहे। और फिर हम अलार्म को जगने के लिए बंद नहीं करते, और अधिक सोने के लिए हम वो ट्रिंग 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 की जो आवाज बज रही है हम उसको झट से बंद कर देते हैं। और दुनिया में हर आदमी यही काम करता है, जैसे ही कोई जगाने आता है उसके अलार्म को बंद कर देता है। क्यों यार माथा खाता है, बंद, शांत, मैं अंदर में सोया पड़ा हूं। पर हनुमान के भीतर रहने वाली शक्तियाँ थी कहां? तो मैं कहूँगा उनके अवचेतन मन में सोई हुई शक्तियाँ थी, और जामवंत ने आकर के केवल चार छींटे डालने का काम किया और हनुमान की शक्तियाँ अंदर से जागृत हो गई। टूटे मन से कोई खड़ा नहीं हो सकता और छोटे मन से कोई बड़ा नहीं हो सकता। सब बोल लो, टूटे मन से, टूटे मन से कोई खड़ा नहीं हो सकता और छोटे मन से कोई बड़ा नहीं हो सकता। मन अगर खुश है तो पानी की एक बूंद भी बरसात की तरह है, और मन अगर अंदर से दुखी है तो समंदर की भी क्या औकात है। काम जिस पर हमें करना चाहिए था हमने उस पर काम नहीं किया। हमने पढ़ने का तो काम किया, हमने शादी करने का काम तो किया, हमने बच्चे पैदा करने का काम किया, हमने पैसा कमाने का काम किया, पर उस पर काम नहीं किया जिसमें एक महान शक्तियाँ व्याप्त है जो हमें असफल से सफल बना सकती है, जो हमें अनाड़ी से खिलाड़ी बना सकती है, जो हमें नाकामयाब से कामयाबी बना सकती है, जो हमें बुद्ध से बुद्ध बना सकती है। और वो शक्ति है अवचेतन मन की।
शक्ति। आपने अगर कभी गौर किया हो, पानी के ड्रम में अगर आपने कभी बर्फ की शिला डाली हो तो केवल इतना सा भाग ऊपर रहा और 90% भाग तो पानी में ही अंदर में डूब गया। ये जो 10% भाग दिखाई दे रहा है, 90% भाग अंदर चला गया। हमारे माइंड में भी, हमारे माइंड की जो एनर्जी है, हमारे माइंड का जो पावर है, 90% भाग तो अंदर में सोया हुआ है। जो चेतन मन, जो हमें अपना प्रवाहशील मन जो महसूस होता है, वो केवल मन का 10% भाग है। अब आप इससे प्रेरणा लीजिए, सीखिए कि अब जो केवल 10% भाग है, मन के दो रूप, एक है चेतन मन और दूसरा है अवचेतन मन। मनोविज्ञान तो तीसरे एक और मन की बात कर रहा है और वो है अचेतन मन। मैं इसकी तरफ ले जाऊं उससे पहले चेतन मन अवचेतन मन को सहज में समझा देता हूं। याद कीजिए, चलिए बचपन में ले चलता हूं आप लोगों को, जब आप दादा दादी नाना नानी से कहानी सुनते थे। आप कहते हैं नाना नाना दादा दादा एक कहानी सुनाओ, कहानी सुनाओ ना। अगर नाना का दादा का मूड होता तब तो वो एक अच्छी प्यारी कहानी सुना देते थे, और अगर उनका मूड नहीं होता तो वो कहते थे अच्छा सुन, तू जिद कर रहा है तो एक था राजा एक थी रानी, दोनों मर गए, खत्म कहानी। पर अनेक दफा वो हमें बड़ी प्यारी प्यारी कहानियां भी सुनाया करते थे। अब हम लोग उत्सुकता जग रही है, दादा कहानी सुनाओ ना। अब देखो माइंड काम कर रहा है, दादा कहानी सुनाओ ना। अब हमारा चेतन मन हमसे कह रहा है दादा के पास जा, दादी के पास जा, नाना के पास जा, नानी के पास जा, एक कहानी सुन, एक कहानी सुन। अब आजकल बच्चों को दादा दादी नाना नानियों से कहानी सुनने का पुण्य अवसर प्राप्त हो नहीं पाता है, क्योंकि ससुरे अपने माँ बाप के साथ रहना ही भूल गए हैं। सब पढ़ लिख क्या गए, चार किताबें क्या ज़्यादा पढ़ ली, चार टक्के ज़्यादा क्या कमा लिए, वो माँ बाप से भी बड़े माँ बाप बन गए हैं। सब छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। कोई बात नहीं बेटा, प्रकृति सबके साथ दोहराती है, तू इनको छोड़ के जा रहा है, तेरे बेटे तुम्हें छोड़कर जाएंगे। अब अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे बच्चे तुम्हारे लिए श्रवण कुमार बने, तो तुम्हें कुछ और नहीं करना है, तुम्हें भी अपने माँ बाप का श्रवण कुमार बन जाना है। तुम अगर श्रवण कुमार बन गए तो तुम्हारे बच्चे अपने आप श्रवण कुमार बन जाएंगे। माताओं बहनों से अनुरोध करूंगा कि आप अपने पतियों को कुछ और बना सकें या ना बना सकें, श्रवण कुमार बना दो, आप अपने आप श्रवण कुमार की माँ बन जाएंगी।
तो दादा दादी नाना नानी से कहानी सुनने की उत्सुकता पैदा हुई है। अब ये कौन काम कर रहा है? चेतन मन। दादा सुनाओ ना। अब दादा कहानी सुनाना शुरू कर रहे हैं, हम भी बीच में कह रहे हैं हाँ बिल्कुल दादा, हाँ हाँ जी, हाँ हाँ हुक्म दादा, हाँ हम्म हाँ हम्म हाँ हम्म। और हम कहाँ चले गए? नींद में। पहले काम कर रहा था चेतन मन, अब काम करने लग गया है अवचेतन मन। जब हम शरीर से एक्टिव होते हैं तो चेतन मन काम करता है, और जब हम सो जाते हैं तो अवचेतन मन काम करना शुरू कर देता है। तो अब ये जो अवचेतन मन का जो काम है, आज हम उसी को समझते हैं। अवचेतन मन, दिन में हमें विचार आते हैं, रात में हमें सपने आते हैं। वो सपने कौन देखता है? हमारा अवचेतन मन। सपने कौन गढ़ता है? अवचेतन मन। सारे दृश्य भी आ जाते हैं, बिल्कुल इतने दृश्य उभर जाते हैं कि अगर मान लो आपको कोई अच्छा सपना आ रहा है, आप यहां से तिरुपति, पालीतना या वैष्णो देवी जा रहे हैं, तो सारे पहाड़ों का आनंद भी ले रहे हैं, मस्ती भी आ रही है, घूम फिर भी रहे हैं, बातें भी हो रही है, धोख भी लग रही है, और साथ में आते समय प्रसाद भी लेकर के आ रहे हैं। ये सब यात्रा कौन करा अंदर से? हमारा अवचेतन मन। हमारा दिमाग, चेतन मन उतना सक्रिय नहीं हो पाता है जितना जब अवचेतन मन सक्रिय होता है, तो उसकी गति, उसका पावर इतना अधिक होता है कि वो दुनिया भर के सारे चित्र भी बना लेता है, सारे वीडियो भी तैयार कर लेता है। हिंसा, अहिंसा, चोरी, ईमानदारी, सब तरह के काम वो अंदर में अपने करके आ जाता है। और आपका शरीर कहाँ है? जब अवचेतन मन वैष्णो देवी गया तो आपका मन कहाँ है? शरीर कहाँ है? शरीर घर पर, बिस्तर पर, और अवचेतन मन कहाँ है? ये समझो अवचेतन मन की शक्ति। मैं अब अवचेतन मन की शक्ति को समझा रहा हूं और अब हमें उस पर काम कैसे करना है, अब मैं उसकी तरफ भी आपको लेकर चल रहा हूं। मैंने सुना है कि कई लोग व्यक्ति को सम्मोहित कर लेते हैं और सम्मोहित करके उसे अपने पूर्व जन्म का भी बोध करवा देते हैं। संबोधि शब्द का अर्थ होता है स्वयं का बोध। संबोधि का अर्थ क्या है? स्वयं का बोध, स्वयं का ज्ञान। हम यहां जो मेडिटेशन का अभ्यास करते हैं, ये एक तरह से हम संबोधि की तरफ बढ़ रहे हैं, स्वयं का ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं, स्वयं की संबोधि कर रहे हैं। पर सम्मोहन के जरिए लोग क्या करते हैं? सम्मोहन शक्ति के जरिए व्यक्ति उसके अवचेतन मन में उतरते हैं और अवचेतन मन में उतर करके उसकी एक एक परतें उघाड़ते हैं और उसे उसके पूर्व जन्म का भी बोध करवा देते हैं, क्योंकि अवचेतन मन में सब चीजें अंदर में जमी पड़ी हुई है। सोचो, 20 साल पहले आप किसी व्यक्ति से मिले थे और अचानक आज रास्ते से गुजरते हुए वो गुजरते हुए या ट्रेन में जाते समय अचानक वो दिखा, अरे यार तू, अरे तू यहां कहां कैसे? 20 साल में वो कभी मिला नहीं, कभी उसके साथ संबंध बने नहीं, मोबाइल हुआ नहीं, पर अचानक वो सामने आया और आते ही हमारे अवचेतन मन ने झट से अंदर से पर्दा उठाया और अंदर के चश्मे से हमने एक सेकंड में पहचान लिया, ओ तो आप हैं। ऐसा होता है ना। हम्म? और कितना प्यार से मिल लेते हम। जरा बचपन का यार दोस्त मिल जाए तो कैसे मिलोगे? सोच लो कैसे मिलेंगे? ऐसे मिलेंगे, हैं तू आया, नहीं नहीं नहीं, ऐसे खिल उठेंगे जैसे कोई सौ सौ गुलाब के फूल हमारे भीतर एक साथ खिल आए हों, आनंदित हो उठते हैं। ये किस वजह से हम पहचान पाते हैं? हमारे अवचेतन मन की शक्ति के कारण। तो सम्मोहन विद्या भी व्यक्ति के अवचेतन मन पर काम करती है। हम किसी को पहचानते भी हैं तो भी अवचेतन मन के कारण। हम अगर किसी के साथ अगर टेलीपैथी करने में समर्थ होते हैं तो भी वो अवचेतन मन के कारण हमारे विचार वहां तक पहुंच जाते हैं, उसका संदेश हमारे तक पहुंच जाता है। इसको ग्रहण करने की ताकत है हमारे अवचेतन मन में। हमें इसको जागृत करना है, हमें इसे संवारना है, हमें इसे श्रृंगारित करना है। आप में से कितने लोगों को क्रोध आता है? हाथ खड़ा करके बताइए। अच्छा, लगभग लगभग सब लोगों ने हाथ उठा लिया। अब जरा सोचिए, क्रोध कौन करता है? क्रोध किस कारण से आता है? वो कहते हैं कुछ भी गलत हो जाने पर क्रोध आता है। और कौन बोलेगा? और दूसरा कहता है मन के मुताबिक ना होने पर क्रोध आ रहा है। और वो कहते हैं किसी के द्वारा अनुचित व्यवहार किए जाने पर हमें गुस्सा आता है। और भी कोई है चौथा? है? वो कहते हैं ज्यादा थकान होने पर गुस्सा आता है। पांचवा है? वो कहते हैं खुद से गलती हो जाए तो गुस्सा आता है। हाँ, वो कहते हैं इच्छाएं पूरी ना हो तो गुस्सा आता है। अब आपको बता दूं गुस्सा आने का अमुक कारण। अब मैं आपको बुनियादी बात ये समझाऊंगा, गुस्सा आने का मूल कारण क्या? मूल कारण है आपके अवचेतन मन में गुस्से की आग भरी पड़ी है, इसलिए वो सामने वाले की बात तो निमित्त का काम करती है और अंदर से आग हमारे उभर करके आ जाती है। अब जरा बताओ कि किसी व्यक्ति के भीतर में अगर गुस्से की चिंगारियां नहीं हैं, गुस्से की आग नहीं है, क्या उसको गुस्सा आएगा? है?
नहीं आएगा। आप सबने इनकार कर दिया कि झट से एक सेकंड में कि नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि जड़ों में गुस्सा कहाँ है? जड़ों में है। भोग की भावना कहाँ है? जड़ों में है। रैप करने वाला इंसान कहाँ छिपा है? यहाँ माइंड में, अवचेतन मन में एक वासनाग्रस्त व्यक्ति बैठा है, एक वासना तो रावण बैठा है, वो उभर कर आता है और आदमी रैप करने के लिए उतारू हो जाता है। असली बीमार कौन? हमारा अवचेतन मन। मैं अवचेतन मन के अलग-अलग पहलुओं पर पहले जागरूक कर देता हूं, क्यों काम करना इस पर जरूरी है। तो वासना किसमें उठ रही है? अवचेतन मन में। इच्छाएँ कहाँ उठ रही है? अवचेतन मन में। अगर आप अपने अवचेतन मन की रिपेयरिंग कर लेते हैं, इसे अगर साफ सुथरा स्वच्छ कर लेते हैं, किसी गाली की क्या औकात, किसी के अनुचित व्यवहार का क्या, उसकी क्या औकात जो हमें गुस्सा दिला पाए। हम्म? भाई अनुचित घटना तो रावण के सामने भी हुई और राम के सामने भी हुई। रावण के सामने यह अनुचित घटना हुई कि उसका छोटा भाई उसके सामने बोल रहा है, और राम के सामने अनुचित व्यवहार यह हुआ कि रावण राम जी की सीता को हर के ले गया। तो दोनों को ही अपना नुकसान महसूस हो रहा है। पर जिसका माइंड अंदर से उद्विग्न ज्यादा है, क्रोधी माइंड ज्यादा है, वो विभीषण को घर से निकाल देगा। पर जिसका माइंड अंदर से शांत है, वो दुश्मन का भाई भी अगर शरण लेने आएगा तो उसे शरण दे देगा। तो भगवान महावीर ने कभी कहा था कि ऋण को थोड़ा समझकर, आग को तनिक मानकर, घाव को छोटा समझकर और कषाय को अल्प मानकर भी कभी उसकी उपेक्षा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये ही थोड़े से थोड़े अपने आप बढ़ते हैं और बढ़कर के हम पर इतने हावी हो जाते हैं कि हमें उनको दूर करना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। तो हमारा अवचेतन मन कई शक्तियों से भरा हुआ है, पर कई दूषित शक्तियों से ये घिरा हुआ भी है। अब हम कर रहे हैं इसका रूपांतरण। कैसे करें रूपांतरण? इसे समझने के लिए एक सुनी हुई कहानी कहता हूँ, और कहानी है एक सम्राट का बेटा बड़ा शैतान था। सम्राट क्रोधी स्वभाव का और बच्चा शैतानी प्रकृति का। अब सम्राट का स्वाभिमान अपनी जगह है और बच्चे का नटखटपन शैतानी अपनी जगह है। तो बच्चे को जब गुस्सा आता वो शैतानी करने पर तुलता।
तो कोई भी सामान उठाकर अपने ही सम्राट पिता पर दे फेंकता। अब सम्राट के सामने कोई आदमी रे बोलने की हिम्मत नहीं कर सकता, ऊंची निगाह से देखने की हिम्मत नहीं कर सकता, वहां उसका अपना बेटा उठा करके पत्थर मार दे बाप पर। सम्राट कैसे इसे बर्दाश्त कर सकता था? तो सम्राट के भीतर दो व्यक्तित्व, एक व्यक्तित्व है पिता का और दूसरा व्यक्तित्व है सम्राट का। पिता का व्यक्तित्व कहता है बच्चा है बच्चा है कोई बात नहीं, पर सम्राट का व्यक्तित्व कहता है इसकी हिम्मत कैसे। और एक दिन सम्राट का व्यक्तित्व पिता के व्यक्तित्व पर हावी हो गया और तब सम्राट के भीतर के व्यक्तित्व ने कहा निकालो इसे, बाहर निकालो, ये छोरा कोई काम का नहीं है, इसे नगर से बाहर निकालो। और गुस्सा उसे इतना तेज आया कि न केवल नगर से बल्कि राज्य से भी उसे बाहर निकलवा दिया गया। बच्चा पांच छह साल का बच्चा था, अब जीने के लिए उसके पास और कोई चारा नहीं था। भाई सम्राट के घर में था तब तक तो ढेर सारे आनंद थे, अब घर से निकाल दिया गया तो बच्चा फिर दर दर की ठोकरें खाने लगा, वो भीख मांगने लगा, इधर से उधर से मांगने लगा। कोई इससे कहता कि भाई मैं तो सम्राट का बेटा हूं, तो लोग समझते ये पागल है, ये विक्षिप्त है जो अपने आप को सम्राट का बेटा कह रहा है, लगता है गैला हो गया। अब वो भीख मांग के खाने लगा और धीरे धीरे भिखारियों के बीच में रहने लगा और धीरे धीरे तो अब वो भूल ही गया कि वो कभी सम्राट का भी बेटा था। भगवान ने बच्चों की प्रकृति ऐसी बनाई है कि लोग कहते हैं बच्चे याद बहुत जल्दी कर सकते हैं, वो जितना जल्दी याद कर सकते हैं उतना ही जल्दी वो भूल भी सकते हैं। मम्मी थप्पड़ मारती है और वो रोने लग जाता है और मम्मी कहता है जा भाई चुप हो, चुप हो, चुप, आजा, जा, गले लग जाओ, और वो झट से गले भी लग जाता है। वो दो मिनट में भूल भी जाता है कि मम्मी ने मुझे थप्पड़ भी मारी थी। तो सम्राट का बेटा भूल गया कि वो कभी सम्राट भी था या सम्राट का बेटा था। वो भिखारी हो गया, भिखारियों की तरह जीने लगा, जो कपड़े उसे मिल जाते पहनने लगा, जो लोग दे देते वो खाने लगा। कई बार खाने को मिलता, कई बार खाने को नहीं मिलता। भाई ये नसीब है ना, कब किसको रंक बनाती है और कब किसको राजा बना देती है। तो आदमी नसीब के कारण सेठाई देखता है, बाकी कोई अकल से कोई आदमी सेठ कोई महान होता नहीं है। सब नसीब है, किस्मत के खेल हैं। कहते हैं इस तरह से वर्षों बीत जाते हैं, लगभग पचास वर्ष बीत गए। समझिएगा अब हम अवचेतन मन की तरफ बढ़ रहे हैं। पचास वर्ष बीत गए, अब वो भी प्रौढ़ हो गया है भिखारी। अब उसे भिखारी कहूं, सम्राट का बेटा तो अब वो रहा नहीं है। जैसा कर्म वैसा जन्म।
उधर सम्राट भी बूढ़ा हो गया है, पचहत्तर वर्ष का, अस्सी वर्ष का। एक दिन वो भिखारी भीख मांगता हुआ अपने ही राज्य में चला आया, अपने ही राजमहल के नीचे से गुजर रहा था और राजमहल की ओर हाथ उठा करके यूं कह रहा था, दाता कुछ दो, दाता कुछ दो, दाता कुछ दो, अन्नदाता कुछ दो। संयोग की बात कि राजा उस समय झरोखे में बैठा हुआ बाहर देख रहा था और जब कोई भिखारी मांगता हुआ नजर आया तो जैसे ही राजा ने उसे कुछ देना चाहा, ऊपर झरोखे से नीचे डालना चाहा कि इतने में ही, जैसे ही हाथ उसके ऊपर यूं किए हुए थे कि इतने में ही राजा की नजर उसके हाथ के ये कलई का ऊपर का भाग, क्या कहेंगे इसे, हाथ ही कह दो, हाथ पर पड़ गई। और हाथ पर राजा ने बचपन में उसके यहां पर राज्य का चिन्ह बनवा रखा था और जैसे ही उसने कहा कि अन्नदाता कुछ दीजिए और उस चिन्ह पर नजर पड़ी। आजकल तो हर आदमी चिन्ह बनाता है, टेटू बनाता है। पहले टेटू विशिष्ट लोग ही बनाते थे और या फिर आदिवासी लोग बना लेते थे। अब टेटू का बड़ा जमाना आ गया है, फैशन आ गई, अब हर आदमी टेटू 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 के पीछे पड़ गया है। तो उसके हाथ पर राज्य का चिन्ह खुदा हुआ था और ये चिन्ह दूसरा कोई व्यक्ति खुदवा नहीं सकता था। ये चिन्ह राजा की आज्ञा से ही खुदवाया जाता था और जब कोई छोटा बच्चा होता तो उस समय राजा का वो राजकुमार के हाथ पर निशान बना दिया जाता। राजा की जैसे उस पर नज़र पड़ती है वो चौंक जाता है, अरे ये क्या, ये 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 निशान, ये तो मैंने अपने बेटे के हाथ पर खुदवाया था, ये निशान इसके हाथ पर कैसे है? चौंका। उसने अपने सिपाहियों से कहा कि दौड़ कर जाओ और इसे इसे बुला कर लाओ, इसे बुला कर लाओ, इस भिखारी को बुला कर लाओ। सिपाही झट से दौड़े और जब सिपाही दौड़े तो भिखारी को लगा कि पता नहीं मैंने यहां आकर के कौन सी गलती कर दी, मैंने राजा से भीख मांग करके कौन सी गलती कर दी। वो पूरी ताकत लगा करके भागा, सिपाही भी पीछे पीछे भागे। अब उसमें जितनी ताकत थी भिखारी ने पूरी ताकत लगा दी और वहां से भागता भागता कहीं जंगल में चला गया। सिपाहियों ने कहा साहब वो जंगल में खो गया, मिला नहीं। राजा ने कहा अरे तुमने ऐसी अनमोल संपत्ति खो डाली। उसने प्रधानमंत्री को बुलाया कि क्या करना चाहिए, मुझे लगता है वो मेरा बेटा होना चाहिए।
वो आज भीख मांगता हुआ नजर आया, उसे किसी भी तरह से लेकर के आओ। अब तो सम्राट भी तो बूढ़ा हो गया, अस्सी साल का हो गया, तो उसका गुस्सा भी तो अब शांत हो गया। आदमी का नेचर भी तो उम्र के हिसाब से बदलता है ना, किसी का पॉजिटिव बनता है और किसी का नेगेटिव बनता है। तो अब गुस्सा भी शांत हो गया, उसका स्वभाव भी शांत हो गया। प्रधानमंत्री ने कहा, महाराज अब आप धीरज रखिए, मैं उसे ढूंढवा लेता हूं। और ढूंढवा करके आखिर पकड़ लिया गया। राजा ने कहा कि मैं उसे गले लगना चाहता हूं। प्रधानमंत्री ने कहा, महाराज शांति रखिए, अगर आप उसे जाकर बता देंगे कि ये राजा है तो हो सकता है ये सुनने मात्र से वो पागल हो जाए कि मैं और राजा, एक भिखारी राजा हो सकता है। वो आदमी ये खुशी बर्दाश्त भी न कर पाए, इसलिए महाराज आप धीरज रखिए, मैं सब इसे लाइन पर लेकर आ जाऊंगा। और उसे बुलाकर कहा, भाई तू भी क्यों मांगता है, मैं तुझे राजा के यहाँ पर नौकरी रखवा देता हूं, तू भीख मांगना बंद कर दे। बोले महाराज बड़ी कृपा हो जाएगी प्रधानमंत्री, अगर मुझे नौकरी मिल जाए, मैं तो भीख मांग मांग करके तंग आ गया, कोई मुझे नौकरी नहीं देता है, आप अगर नौकरी दे दे तो। तो बोले ठीक है। नहलाया धुलाया गया, बाल बाल कटिंग किए गए, कपड़े थोड़े ठीक से पहनाए गए और उसे दरबान की नौकरी दे दी गई। एक महीना तक दरबान की नौकरी की। अब उसके खुशी अंदर में समा नहीं रही है, उसके अवचेतन मन में खुशी समा नहीं रही है। पचास साल तक भीख मांगता रहा, अब मैं सीधा दरबान हो गया, मुझे नौकरी मिल गई है, भगवान तू भी कितना मेहरबान। एक महीना बीता, प्रधानमंत्री ने कहा, दरबान की नौकरी से भी तुझे तेरी योग्यता कहीं मुझे ज़्यादा लग रही है, इसलिए मैं तुझे माली की नौकरी लगाता हूँ। और ये कह के उसे राज उपवन में नौकरी दिलवा दी। माली से कहा गया कि इसे हर तरह से ट्रेंड करना है, होशियार करना है, हर चीज़ में इसे ज्ञानी बनाना है। माली माली ने उसे सिखाया, एक महीने तक उपवन में काम किया। तीसरे महीने में प्रधानमंत्री ने कहा, नहीं मुझे लगता है तेरी योग्यता और कहीं ज़्यादा है, तेरा कोई और उपयोग होना चाहिए। एक काम करो, मैं तुम्हें राजा का अंगरक्षक बना देता हूँ। अब कहाँ आ गया वो? राजमहल में। अब वो राजा के इर्द गिर्द घूमने लगा। वो तो रोज ही यही सोच रहा है, सुबह उठते, भगवान ये क्या चमत्कार हुआ है, ये कौन सा चमत्कार हुआ है, ये कौन सा पासा पलटा है, भिखारी एक महीने में यहाँ, यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ, सीधा इतना बड़ा प्रमोशन। अगले महीने तो प्रधानमंत्री ने आकर कहा, नहीं नहीं तुम और ज़्यादा मुझे योग्य लग रहे हो, मैं तुम्हें मंत्री बनाता हूँ। अब मंत्री बना दिया गया। एक दिन प्रधानमंत्री ने कहा, मुझे लगता है अब मेरी उम्र पूरी हो गई है, तो मैं अपने प्रधानमंत्री से त्याग पत्र देता हूँ, इस्तीफा देता हूँ और इस मंत्री को प्रधानमंत्री बना दिया जाए।
वो तो अंदर से उतावड़ा बावड़ा, वो तो अंदर से आनंद विभोर, क्या कहाँ से कहाँ पहुँच गया वो प्रधानमंत्री। एक दिन राजा ने कहा, प्रधानमंत्री जो भिखारी था कभी, उससे कहा, प्रधानमंत्री भाई मेरे संतान नहीं है, तो मैं सोचता हूँ मैं तुम्हें अपना शहजादा बना लूँ, तुम्हें गोद ले लूँ और तुम्हें राज्य का राजकुमार युवराज घोषित कर देता हूँ। अब वो युवराज हो गया। एक दिन राजा ने कहा, मैं तुम्हें राजा ही नियुक्त करता हूँ। और जब वो राजा के पद पर नियुक्त हुआ, वो समझ नहीं पा रहा था ये क्या खेल है। आखिर एक दिन पिता ने अपने पुत्र को सच्चाई बता दी और कहा कि दरअसल तू ही मेरा पुत्र है, मेरा बेटा है, तू शैतान था, इस तरह तुम्हें मैंने बाहर निकाला और आज मैं वापस तुम्हें पा करके मेरा बुढ़ापा सुखी हो गया, तुझे भी सुखी देख करके आनंदित हूँ। अब खेल चल रहा है अवचेतन मन का। इतनी देर चल रहा था चेतन मन का, भाग्य का, अब काम हो रहा है अवचेतन मन का। अब वो राजा तो बन चुका है, दिन में राजगद्दी पर बैठ रहा है, राजभोग छप्पन भोग ग्रहण कर रहा है, पर रात को जैसे ही सोता है, सोते उसे माई बाप कुछ देना, माई बाप कुछ देना, माई बाप बहुत भूखा हूँ, माई बाप मेरे कपड़े बड़े फटे हुए हैं, माई बाप कुछ देना, अन्नदाता कुछ देना। अंदर कौन है? कौन है अंदर? भिखारी। और वो कहाँ है? अवचेतन मन में। पचास साल तक वो माँगता रहा है। तो मांगते मांगते अवचेतन मन में इतनी गहराई तक वो भिखारीपन चला गया है कि अब वो रात में सोता है तो सोते ही सपने आते हैं और सपने में अवचेतन मन उसका प्रकट हो जाता है और कहता है माई बाप कुछ देना। वो परेशान हो गया, तंग आ गया, ये क्या दिन में राजा और रात को भिखारी, दिन में राजा और रात को भिखारी। वो बड़ी उलझन में फंस गया, मैं करूँ तो क्या करूँ। उसने कईयों से सलाह ली पर कोई सलाह काम ना आ पाई। किसी की भी सलाह सुन करके भी उसके भीतर का भिखारीपन, अवचेतन मन में जो भिखारीपन प्रतिष्ठित हो गया था, वो भिखारीपन बाहर निकल नहीं पा रहा था। आखिर में एक ज्ञानी संत के पास, एक ध्यान टीचर के पास वो अपनी समस्या रखता है। ध्यान टीचर कहता है, मैं समझ गया महाराज कि आपकी परेशानी क्या है। आपकी परेशानी आपका भाग्य नहीं है, आपका ज्ञान नहीं है, बल्कि आपका अवचेतन मन है, आपका subconscious mind आपकी समस्या है। और तब वो ज्ञानी संत, वो ज्ञानी गुरु, वो ध्यान टीचर, ध्यान शिक्षक उसे अपने साथ अपने कक्ष में ले जाता है और ले जाकर कहता है, महाराज अब आपको एक महीना मेरे पास रहना है और यहीं पर ही आपको बैठ करके मेडिटेशन करना है और मेडिटेशन में आपको अपनी आती जाती सांसों का अनुभव करते हुए अपने आप से केवल एक मंत्र बोलना है, I am a king, I am a king, I am a king. मैं सम्राट हूँ, मैं सम्राट हूँ, मैं सम्राट हूँ। जैसे कोई व्यक्ति ध्यान में मंत्र बोलता है ओम भूर्भुवः स्वः, कोई व्यक्ति मंत्र बोल रहा है श्री प्रभु शरणम, कोई व्यक्ति मंत्र बोल रहा है ओम नमः, और यहां पर कौन सा मंत्र दिया गया है? सब बोलो, I am a king. और कहा कि बस तुम्हें अब यहां बैठकर केवल एक ही मेडिटेशन करना है और एक ही मंत्र बार बार अपने मन में दोहराना है, और वो है I am a king, I am a king, मैं सम्राट हूं, मैं सम्राट हूं, मैं सम्राट हूं। बस यही बात अपने अवचेतन मन में दोहराते चले जाओ। अब राजा बैठ गया, भीतर में मन को शांत तो हो नहीं पा रहा है, पर अंदर में लगातार एक ही बात बोल रहा है, मैं सम्राट हूं, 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 मैं सम्राट हूं। राजा को तीन बार वहां पर मेडिटेशन के लिए बैठना होता था और हर बार उसे कहा जाता था लगातार कम से कम 108 दफा अपने आप से कहना है। कितनी दफा? और वो भी लगातार, और वो भी दिन में कितनी बार? तीन बार। ध्यान रखिएगा, किसी भी चीज को अगर हमें अपने अवचेतन मन की गहराई तक उतारना है तो लगातार कम से कम 108 दफा उसे अपने मन में भीतर ही भीतर उच्चारित कर लो। 21 दिन तक लगातार यह प्रयोग कर लो, गारंटी है आपके अंदर मन की जो भी दुर्बलता, जो भी कमजोरी है वो दूर हो जाएगी। सफलता आदमी के अंदर छिपी हुई है, जिंदगी की बाजी जीतने की ताकत आदमी के भीतर छिपी हुई है, केवल अपनी कमजोरी को भीतर से हटाने की जरूरत होती है। और कमजोरी हटाने का तरीका क्या है? मैं क्या हूं? बोलो, मैं सम्राट हूं, मैं सम्राट हूं, मैं सम्राट हूं। अब कितनी दफा बोलना है उसे? 108 दफा। आपके मन में अगर कोई कमजोरी हो, जैसे किसी को डर लगता है, तो 108 दफा अपने आप से कहो, मैं निर्भय हूं, मैं निर्भय हूं, मैं निर्भय हूं, मैं निर्भय हूं। 21 दिन तक लगातार बोलते जाओ, 108 दफा बोलो, मैं निर्भय हूं, मैं निर्भय हूं, मैं निर्भय हूं। चेतन मन से अवचेतन मन की गहराइयों पर जब ये शब्द, ये मंत्र, ये मोटिवेशन, ये अफर्मेशन ये अंदर उतरेगी तो अपने आप अंदर में रूपांतरण घटित होगा।
आपको क्रोधी स्वभाव लगता है किसी को ज्यादा, तो रोज अपने आप से 108 दफा कहो, मैं शांत हूं, मैं शांत हूं, मैं शांत हूं, मैं शांत हूं। 108 दफा कहो, 21 दिन तक कहो, चमत्कार देखो। 21 दिन के बाद 22वें दिन कोई आपको गुस्सा दिलाना चाहेगा, तब भी अवचेतन मन में से आवाज आएगी, मैं शांत हूं। हम्म भाई ए के ऊपर ए 50 बार तो लिखी होगी, तभी तो ए लिखना सीख पाए। A for apple, A for apple. 365 दिन तक साल भर बच्चे ने ये रटा था, बोला था, लिखा था, पढ़ा था, तो बच्चा सीख गया A for apple, A for apple and B for ball. कुछ और सिखाया जाता तो वो कुछ और सीख जाता। हम हमारे मन को, अपने अवचेतन मन को अगर हम अंदर से ट्रेंड कर रहे हैं, अंदर से रूपांतरित करने का प्रयोग कर रहे हैं, तो हम अपने आप से कह रहे हैं मैं शांत हूं। सम्राट ने कहना शुरू किया, मैं सम्राट हूं, सम्राट हूं, सम्राट हूं, सम्राट हूं। वो बोलता जा रहा था, बोलता जा रहा था। अब तो धीरे धीरे ये स्थिति हो गई कि रात को जैसे वो सोने लगता तो नींद में सो जाता, अब अंदर से आवाज़ आती, मैं सम्राट हूँ, सम्राट हूँ, सम्राट हूँ। हफ्ता बीता, दो हफ्ता बीता, अब तो उसको सपने भी सम्राट के आने लग गए। अब तो धीरे धीरे वो सारे राजाओं पर भी राज्य करने लग गया। दूसरे सीमा के बाहर के राजा भी उसके पराधीन होते हुए उसे महसूस होने लगे। और जब 21 दिन बीता तो जब वो कहने लगा मैं सम्राट हूं, तो संत ने देखा, उस ज्ञानी गुरु ने देखा, ध्यान टीचर ने देखा, इसकी मांसपेशियों में, इसके दिमाग की नसों में एक अलग तरह का तनाव, एक अलग तरह का खींचाव, एक अलग तरह की ऊर्जा महसूस हो रही है, एक अंदर से उभार महसूस हो रहा है। संत सम्राट के पास आया, पीठ थपथपाई और कहा कि अब घर जाओ, अब तुम्हें कभी भी जिंदगी में भिखारी के सपने नहीं आएंगे, क्योंकि अब तुम्हारे अवचेतन मन की गहराई, जहां तक अब तक भिखारीपन की बातें व्याप्त थी, अब सम्राट की बातें अंदर में व्याप्त हो गई है। और इस तरह से हो जाता है व्यक्ति का रूपांतरण, परिवर्तन। अगर एक चीज को हम, एक चीज को अगर हम बार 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 अपने भीतर उतारते हैं, जैसे एक ही चीज बार बार अगर उतार दी गई, जैसे मान लो बिटिया है, अब बिटिया को पापा रोज ही कहते हैं तो तो एक नंबर की निकम्मी है, तो तो एक नंबर की निकम्मी है। अब कल सुना, आज भी सुना, परसों भी ये बात सुनी, छः महीने पहले भी ये बात सुनी, दो साल पहले भी ये बात सुनी, पापा के तो ये तकिया कलाम की तरह लाइन बन गई, तू तो निकम्मी है, निकम्मी है, निकम्मी है। इनके अवचेतन मन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा बताएंगे आप? अंदर में क्या चला गया अब?
क्या चला गया बेटा? निकम्मापन। मैं तो निकम्मी हूं, मैं तो निकम्मी हूं। और धीरे धीरे अब कोई पूछेगा आपसे, बेटा तुम क्या? साहब मैं तो निकम्मी हूं, मैं तो कोई काम की हूं नहीं, मैं तो निकम्मी हूं। यहाँ तक कि कोई लड़की देखने आएगा ना आपको शादी के लिए तो पूछेगा आप कैसे हैं? बोले भाई मैं तो निकम्मी हूँ, मेरे से तो कोई काम धाम होता नहीं है। ये थी बार बार उच्चारित की गई नेगेटिव बात। अब आते हैं बार बार उच्चारित करने वाली पॉजिटिव बात। अब बार बार पापा कहते हैं मेरी बेटी क्या है, लाखों में एक है, मेरी तो परी है परी, मेरी बेटी क्या है, लाखों में एक है, परी है परी। अब दिमाग में क्या उतर रहा है, बार बार छः महीना सुना, एक साल सुना, तीन साल सुना, और पापा के मुंह से एक ही बात आ रही है, मेरी बेटी क्या है, कमाल की परी है परी। अवचेतन मन में क्या जा रहा है अंदर? परी। और एक दिन इस लड़का इसको देखने के लिए आएगा ना, तो वो कहेगा तुम कैसी हो, तुम क्या देख रहे हो, मैं तो अपने पापा की परी हूँ, परी। ये है अवचेतन मन में हमने किस तरह की चीज डाली, वापस वैसी ही चीज उभर करके बाहर आई। इसीलिए मैं प्रेरणा देता हूँ हमेशा अपने बच्चों को, अपने भाइयों को, अपने हमसफ़र लोगों को हमेशा उनकी पीठ थपथपाते रहो। मेरा मानना है कि गधे की भी अगर लगातार बार बार पीठ थपथपाई जाएगी तो वो भी घोड़े की तरह भागना शुरू कर देगा। और घोड़े को भी अगर कहोगे तू तो साला एक नंबर का गधा है, गधा, गधा है, गधा, गधा है, गधा, एक दिन वो गधा होके दिखा भी देगा। अवचेतन मन पर काम करने की जरूरत है। और अवचेतन मन का नियम यह है कि ज्यों-ज्यों एक ही चीज को बार-बार दोहराओगे, यह अंदर से उन्हीं चीजों को ग्रहण करता चला जाएगा। इसीलिए मैं प्रेरणा देता हूं पॉजिटिव थिंकिंग की कि तुम जैसा सोचोगे वैसा बनोगे। अच्छा सोचोगे तो अंदर के अवचेतन में से अच्छी प्रेरणाएं अंदर में विस्तारित होगी, और बुरा सोचोगे तो अंदर में बुरे विचार, बुरी क्रियाएं, बुरे शब्द, वो मुंह से भी, हाथ से भी और अंदर से भी सब चीजें वही प्रकट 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 होंगी। इसीलिए अवचेतन मन में हमें पॉजिटिव थिंकिंग, सकारात्मक विचार, सकारात्मक सोच अंदर रोज रोज डालने की जरूरत है। मन को, अवचेतन मन को रूपांतरित करने के लिए, उसको रिप्रोग्राम करने के लिए नंबर एक, सबसे पहले जीवन के साथ डिसिप्लिन लागू करो। क्या करो लागू? सब बोलो, नंबर एक डिसिप्लिन, अनुशासन। याद कीजिए, पतंग अगर उड़ती है किससे बंधी है? आप कहते हैं डोर से, मैं कहूंगा अनुशासन से। वो डोर किससे बंधी है?
वो बंधी है अनुशासन से, वो डिसिप्लिन से बंधी है, और जब तक वो डिसिप्लिन से बंधी है वो आसमान को छूती रहेगी। जैसे ही धागा तोड़ दोगे डिसिप्लिन टूटेगा, पतंग कहाँ है? आसमान में जंप खाएगी और ट्यूं आकर के जमीन पर नीचे गिर पड़ेगी। हमारा अवचेतन मन भी अगर हम डिसिप्लिन छोड़ देंगे तो हमारा अवचेतन मन भी हमें बिखेरता रहेगा, नीचे गिराता रहेगा। सोचो, नदी दो तटों के बीच में बहती है, अगर नदी अपने तटों को छोड़ दे तो क्या होगा? वही नदियां सुनामी का रूप ले लेगी। वो टिहरी में बांध बना हुआ है, वो किनारों से बंधा हुआ है, इसलिए वो बिजली पैदा कर रहा है। अगर कहीं से भी वो अपना एक किनारा तोड़ बैठे तो इतना प्रलय मच जाएगा कि टिहरी में बांध टूटेगा और दिल्ली डूबेगा, इतना प्रलय मचेगा। ठेठ हिमालय क्षेत्र में वो बांध टूटेगा और यहां तक पूरा उत्तर भारत प्रभावित हो जाएगा। तो जब तक डिसिप्लिन में चीज है, हमारा अवचेतन मन भी हमारे नियंत्रण में रहता है, और डिसिप्लिन टूट गया तो मुझे याद है पहले जमाने में घर में जब दादाजी आ जाते थे ना तो पूरे घर में कर्फ्यू लग जाता था, सब शांत चुप, कोई कुछ नहीं बोलता था, घर में दादाजी आ गए हैं। बहुओं के मुंह से एक शब्द नहीं निकलता था। पहले जमाने में सास बहू में झगड़े नहीं होते थे क्योंकि डिसिप्लिन चलता था घर में। अब पता ही नहीं चलता है सास बहू में सास कौन है और बहू कौन है, कब सास को बहू बनना पड़ता है और कब बहू सास बन जाती है, इसका कोई अता पता चल नहीं पाता है। क्यों? डोर तोड़ दी हमने, अनुशासन तोड़ दिया हमने, डिसिप्लिन तोड़ दिया हमने। तो अपने अवचेतन मन को नियंत्रित करने के लिए सबसे पहले जिसको लागू करने की जरूरत है वो है डिसिप्लिन। हम्म? देखो, डिसिप्लिन लागू करने के लिए तो कहा गया था, बचपन में अपन सब लोगों ने स्कूल में पढ़ा था कि सभी शपथ लें, मैं भारतीय हूं और सभी छात्र छात्राएं मेरे भाई बहन हैं। ये शपथ याद आ रही है ना? ये क्या था? एक डिसिप्लिन का अंग था। स्कूल में थे तब तो ये शपथ बुलवाई जाती थी, टेंथ में आते हैं तो छुड़वा देते हैं, कॉलेज में तो सब कुछ ही छुड़वा देते हैं। मैं कहूँगा ये जो लाइन है, ये लाइन केवल छोटे बच्चों को बुलाने की नहीं है। छोटे बच्चे तो बेचारे वैसे भाई बहन होते हैं, बदमाशों की फौज तो बाद में पैदा होती है, बच्चे तो सब भाई बहन की तरह ही जीते हैं। बाद में जब बच्चे किशोर होते हैं, युवक होते हैं, तब अंदर में एक बदमाश, एक शैतान अंदर से प्रकट होकर के आता है। अंदर से हमारे भीतर रहने वाला रावण प्रकट होकर के आता है। मैं तो कहूँगा रोज ही हर स्कूल में, हर कॉलेज में, हर ऑफिस में, हर दुकान में, हर घर में रोजाना सुबह ये लाइन जरूर बोली जानी चाहिए, मैं भारतीय हूं और सभी स्त्री पुरुष मेरे भाई बहन हैं। ये क्या है? मैं कहूंगा ये अनुशासन है। ये डिसिप्लिन को जीवन में लागू करने का एक तरीका हुआ। ये अवचेतन मन में एक खुराफाती इंसान पैदा ना हो सके, अंदर में एक शैतान पैदा ना हो सके, इस पर लगाया गया ये एक अंकुश है। अवचेतन मन कोई अलादीन का चिराग तो है नहीं कि रगड़ा और ये अंदर से हमने बदल दिया। इसको बदलने के लिए हमें पहला काम करना पड़ेगा डिसिप्लिन, दूसरा काम करना पड़ेगा कमिटमेंट। दूसरा क्या उसूल? कमिटमेंट, यानी नियम, सौगंध, शपथ, पचखाण। खुद के साथ कमिटमेंट कि मैं आज के बाद ये काम नहीं करूंगा। ये जो खुद के साथ जो हमने कमिटमेंट किया है, ये कमिटमेंट ही हमारे अवचेतन मन की शक्ति के साथ जुड़ेगा और हमें गलत राह से बचा करके रखेगा। देखिए, आपको एक उदाहरण सुनाता हूं। कमिटमेंट का क्या परिणाम आता है। जरा मैं आपसे पूछूंगा, आप में से किसी ने उपवास किया है? अच्छा, अनेक लोगों ने उपवास किया है। बेटा खड़े हो। जिस दिन आपने सुबह ये तय कर लिया है, अच्छा आप हर महीने करते हैं कि सप्ताह में एक बार करते हैं क्या? महीने में दो तीन बार उपवास करता हूं। ये उपवास करने का निर्णय या आपने जो निर्णय लिया है, ये सुबह उठते कर लेते होंगे कि आज मेरा उपवास है। अब जरा एक बात बताइए कि आज अपने सुबह उठते ही आपने अपने आप से नियम ले लिया, कमिटमेंट कर लिया कि आज मेरा उपवास है। अब आपके सामने कोई छप्पन भोग आएंगे, आपके मन में खाने की इच्छा होगी? क्यों? क्या कहा आपने? वो कहते हैं इच्छा तो होगी मगर खाएंगे नहीं। क्यों? क्योंकि अपने साथ अपने कमिटमेंट कर लिया। अच्छा, अब जरा मैं दूसरे किसी व्यक्ति से पूछूंगा कि उसने उपवास किया, उसके सामने चार आइटम खाने के आ गए, पर क्या उसकी खाने की इच्छा भी होती है?
हैं? नहीं होती है। अभी तक आपका उपवास थोड़ा सा उपवास तक पहुंचा नहीं, इसलिए होते हैं इच्छा तो होती है पर खाते नहीं हैं, हैं? उपवास का अगर कमिटमेंट खुद के साथ कर लिया है तो सामने कितने भी आइटम क्यों ना आ जाए, मगर आदमी खाएगा नहीं, नहीं इच्छा भी नहीं होगी, उसकी तरफ देखने की भी इच्छा नहीं होगी। जैसे मान लीजिए देश में ऐसे लाखों लोग हैं जो सूर्यास्त के बाद भोजन नहीं करते, लाखों लोग हैं, कम से कम लाखों जैनी तो ऐसे पक्के हैं जो सूर्यास्त के बाद में भोजन नहीं करते हैं। अब उन्होंने अपने आप के साथ कमिट कर लिया है कि हम किसी भी स्थिति में सूर्यास्त के बाद भोजन नहीं करेंगे। वो किसी भी शादी में जाए, कितने भी छप्पन भोग बने हुए हों, क्या वो कमजोर पड़ते? उनके मन में कभी इच्छा भी नहीं होगी। यह है कमिटमेंट का परिणाम। अगर हम अपने आप के साथ कमिटमेंट कर लेते हैं कि आज मेरे ये है, तो किसी भी स्थिति में आप उस उपवास का, उस त्याग का उल्लंघन नहीं कर पाएंगे। इसीलिए लोग कहते हैं भाई संत जनों, गुरुजनों के पास जाकर के कमिटमेंट कर लो, उनके साथ अगर तुमने जाके कमिटमेंट कर लिया तो फिर तुम उसे कच्चा नहीं करोगे। इसलिए हमारे सामने हजारों लोगों ने अब तक मांसाहार के त्याग का कमिटमेंट किया हुआ है, हजारों लोगों ने नशे का त्याग किया हुआ है, हजारों लाखों लोगों ने रात्रि भोजन का त्याग किया हुआ है। और वो किसी भी स्थिति में, हमने अनेक अनेक लोगों को पूछ कर देखा हुआ है, बोले सब त्याग कर दिया ना, अब हम कैसे खा सकते हैं, अब हम कैसे ले सकते हैं, हमने त्याग कर दिया, गुरुजी के हाथ से हमने नियम ले लिया। ये क्या है? कमिटमेंट। ये जिसने भी कमिटमेंट कर लिया ना, वो आदमी किसी भी स्थिति में कमजोर नहीं पड़ता। और अपने दूषित अगर अवचेतन मन है तो उसे संस्कारित करने का ये तरीका है कि अपने आप के साथ कमिट करो। अगर आपको सफल होना है तो मैं कहूंगा निर्णय लो, कमिट करो और काम करना शुरू कर दो, आपका काम जरूर फतेह होगा। आप अगर विद्यार्थी हैं, कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं, मैं कहूंगा डिसीजन लो, अपने आप के साथ कमिट करो कि मैं इस साल तो हर हालत में नब्बे परसेंट से ऊपर नंबर लेकर के आऊंगा। अपने आप के साथ कमिट करो, काम करना शुरू कर दो, गारंटी है आपके नब्बे परसेंट मार्क्स आएंगे, क्योंकि आपके अवचेतन मन ने आपके कमिटमेंट को ग्रहण कर लिया है कि अब मैं नब्बे परसेंट मार्क्स ही ला करके रहूंगा। ये है अंदर की शक्ति, फिर हमारा सहयोग करना शुरू कर देती है।
तीसरा काम, मेडिटेशन करो। अवचेतन मन की अब शक्ति को जागृत करने के लिए कहूंगा। पहले तो मैंने उसको संस्कारित और नियंत्रित करने के लिए कहा, और अब मैं कहूंगा अपने चेतन और अवचेतन मन पर काम करने के लिए रोजाना 10 से 20 मिनट, 30 मिनट, 1 घंटा, जितना आपका मन सहयोग कर सकता है उतनी देर बैठ करके मेडिटेशन करो, ध्यान करो। 10 मिनट के साथ ही शुरुआत करो। अपने आती जाती कहीं भी एकांत में चले जाओ, शांत वातावरण में जाकर बैठ जाओ, दुनिया से मुक्त हो जाओ। ये बोध रखते हुए कि अब मैं अपने अवचेतन मन को संस्कारित और शांत करने के लिए ध्यान के अभ्यास के लिए बैठ रहा हूं, न कि केवल आंखें बंद करके बैठ रहा हूं। आंखें बंद करना ध्यान नहीं है। अंदर में जो डमरू बज रहा है, अंदर में जो तराजू ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है, उसको बैलेंस करने का नाम ध्यान है। इसलिए ध्यान रखिएगा, मेडिटेशन कभी करवाया नहीं जाता है, व्यक्ति खुद अंदर से करता है। मेरे संकेत, मेरे शब्द, मेरा गाइड, मेरा निर्देशित ध्यान, वो केवल आपका सहयोग कर रहा है। बाकी ध्यान व्यक्ति अंदर खुद अपने अंदर ध्यान कर रहा है, सचेत व्यक्ति खुद हो रहा है। मैं जो निर्देशित ध्यान दे रहा हूं वो ध्यान केवल हमारे लिए सहयोग कर रहा है ताकि बिखरता हुआ मन वापस संभल जाए, बस ये काम किया जा सके। ध्यान व्यक्ति स्वयं करता है। मेडिटेशन करने से हमारा अवचेतन मन, उसके अंदर जो व्यग्रताएं, कुंठाएं, व्याकुलताएं समाहित है, वो अपने आप धीरे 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 शांत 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 होने लगती है। जैसे कि अपन लोगों ने अभी मेडिटेशन किया, कितने लोग ऐसे हैं जिनको लगता है साहब मैं कुछ प्रतिशत तो मेडिटेशन कर ही पाया। हाथ खड़ा करके बताइए जितने लोगों ने मेडिटेशन किया। हाँ, मतलब काफी लोगों ने हाथ खड़ा कर दिया है कि सब हम कुछ प्रतिशत तो हम ध्यान कर ही पाए। देखिए, जब हम आंखें बंद करते हैं तो आंखें बंद करते सांसों पर ध्यान करना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमारे सामना करना पड़ता है अपने चेतन मन से। उठता है, उभरता है, भागता है, दौड़ता है। फिर हम सांसों पर आते हैं और धीरे धीरे, पहले एक मिनट में अगर 10 विचार उठ रहे थे, धीरे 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 अगला मिनट जब बीतेगा तो 9 विचार ही उठे। फिर धीरे धीरे जो हम अपनी सचेत अवस्था उपलब्ध करते गए, बोध दशा उपलब्ध करते चले गए, अब वो 8, 7, 5, 3, 2, जो जो अभ्यास होता जाएगा, फिर एक मिनट में एक तरंग, एक विचार उठेगी और फिर ऐसी स्थिति बनेगी, कोई विचार नहीं, मौन।
अब अंदर में कौन हो गया? महावीर मौनी थे, तो अब अंदर में महावीर जग गया है। ऐसी स्थिति में अब हमारा अवचेतन मन जो शांत सुप्त पड़ा है, अब उसमें से एक परत उभर कर आएगी और हमें अपनी वास्तविक शक्ति से हमें रूबरू करवाएगी। हमारा अवचेतन मन हमारे सूक्ष्म शरीर का हिस्सा है, हमारे प्राणमय शरीर का हिस्सा है, हमारे मनोमय कोश का हिस्सा है। तो वो जो अवचेतन मन है वो अपने आप शांत होता है, निर्मल होने लगता है, अंदर से व्यग्रताएं उद्विग्नताएं कम होती है, संसार के प्रति रहने वाली अंदर में जो मूर्छाएं हैं वो अपने आप शिथिल पड़ती है, क्रोध अपने आप शांत होने लगता है। अभी तो क्रोध ऐसे पैदा हो जाता है जैसे बिजली का खटका, प्लग ऑन डाउन, तो चालू और बंद। तो ऐसे ही एक शब्द आया और हम अंदर से हमारी बिजली सुलग उठी। उसने कहा सॉरी, हमारी बिजली शांत हो गई, हमारा अंदर से जो हीटर जल रहा था वो एक सेकंड में शांत हो गया। तो हमें तो अभी एक सेकंड में कोई भी गर्म कर सकता है और कोई भी ठंडा कर सकता है। अब सोचो, राम जी के सामने इतनी बड़ी समस्या आ गई कि उन्हें अपना अगर अश्वमेध यज्ञ करना है तो यज्ञ में बोले कि सजोड़े बैठना पड़ेगा। बोले पत्नी तो मेरी वनवासी हो गई, तो अब मैं क्या करूं? तो लोगों ने सुझाव दिया दूसरी शादी कर लो। उन्होंने क्यों नहीं की? क्या आप सोच सकते हैं क्यों नहीं की? मैं कहूंगा इसलिए नहीं की क्योंकि उनके अवचेतन मन में पवित्रता थी, नियम था, मर्यादा थी। पत्नी को कभी युवा अवस्था में कहा गया ये वाक्य था कि मैं जीवन भर एक पत्नी व्रत का पालन करूंगा। ये अवचेतन मन की गहराई तक बात उतर गई। तो चाहे जैसी मजबूरी हो पर उन्होंने दूसरी शादी नहीं की और अपने साथ सीता मैया की जगह सोने की मूर्ति बनाकर रखवा दी, पर दूसरी शादी कबूल नहीं की। ये है अंदर में किया गया काम। तो मेरे भाई बहनों, मेडिटेशन रोज करो, इससे हमारे अवचेतन मन में शांति घटित होती है और निर्मलता अपने आप घटित होने लगती है। पहला है डिसिप्लिन, दूसरा है कमिटमेंट, तीसरा है मेडिटेशन, चौथा है अफर्मेशन। चौथा क्या है? अफर्मेशन, अर्थात खुद को खुद के द्वारा दिए गई प्रेरणा, खुद के अंदर बोए गए बीज।
खुद को खुद के द्वारा मोटिवेशन करना। जैसे एक आदमी बीमार पड़ा है, अस्पताल में है। अब मैं आपसे एक मंत्र दे रहा हूं, उनसे कहो कि भाई साहब आप भले ही अस्पताल में पड़े हैं, भले ही डॉक्टर ने आपको जवाब दे दिया, जो कुछ भी आपकी स्थिति है, आप केवल सुबह उठे और उठ कर के अपने मन में 108 दफ़ा केवल एक वाक्य कहें और उसे अपने भीतर होता हुआ महसूस करें, और वो वाक्य है, मैं स्वस्थ हूं, मैं स्वस्थ हूं, मैं स्वस्थ हूं। लाइन क्या है? पॉजिटिव। बॉडी अभी क्या बनी हुई है? नेगेटिव। अब हम अंदर में क्या बोल रहे हैं? अपने अवचेतन मन में क्या डाल रहे हैं हम? मैं तंदुरुस्त हूं, I am healthy, I am happy man, मैं स्वस्थ हूं, स्वस्थ हूं, स्वस्थ हूं। कितनी बार बोलना है भाई? हाथ में माला पकड़ लो, 108 दफा। एक सौ आठ दफा कम से कम में है, ज्यादा जितना बोलो उतना अच्छा है, पर कम से कम इतना तो बोल ही लो कि 108 दफा हमने 100 दफा तो अपने आप से कह दिया, क्या मैं स्वस्थ हूं, मैं स्वस्थ हूं, मैं स्वस्थ हूं। अभी मन में भय है तो मैं कहूंगा अपने आप से बोलो, मैं निर्भय हूं, मैं निर्भय हूं और मैं निर्भय हूं, मैं निर्भय हूं। अरे तीसरे चौथे पांचवें दिन तो आप अपने भीतर चमत्कार होता हुआ महसूस करेंगे। पांचवें दिन जब आप उस बीमार आदमी के पास जाएंगे ना और पूछेंगे भाई साहब कैसे हो, बोले भाई साहब पहले के बनिस्बत अपने आप को काफ़ी अच्छा महसूस कर रहा हूँ, गुड फीलिंग, अंदर से मेरा जो फेथ है, मेरा जो विश्वास है, अब उसमें मैं स्वस्थ हूं, ये भाव अब अंकुरित होने लग गए हैं। कहते हैं मन का बल शरीर के बल से 4 गुना ज्यादा ताकतवर होता है। मन का बल शरीर के बल से ज्यादा ताकतवर होता है। सोचो, दो पहलवान आपस में लड़ते हैं, एक जीतता एक हारता है। क्या आर्ट दोनों को किसी को कम मालूम है क्या? कुश्ती के सारे दांव पे जाते हैं पर एक जीतता है। कौन जीतता है? जिसका मन, जिसका मन स्ट्रांग है, जिसका मन मजबूत है। इसलिए परिस्थिति का सामना मजबूर होकर मत करो, मजबूत मन से करो। किससे करो? मजबूत मन से करो। हम्म, मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। मान लिया तो हार है और ठान लिया तो जीत। यहीं से जीत निकलती है और यहीं से ही हार निकलती है। यहां अगर जीत का, जीत का संकल्प है तो संकल्प में वो ताकत है कि वो अपने आप हमें जीत दिलाती है। इसलिए मैं कहता हूं अफर्मेशन, अपने आप से कहो। जैसे अगर आध्यात्मिक जीवन की तरफ बढ़ना है तो वैसा अफर्मेशन दो, सफलता की तरफ बढ़ना है तो वैसा अफर्मेशन दो। अगर आपको सफलता की तरफ बढ़ना है तो अपने आप से कहो, अपने आप से कहो I can, मैं कर सकता हूं, मैं कर सकता हूं, मैं कर सकता हूं। I am a winner, मैं विजेता हूं, मैं विजेता हूं, मैं विजेता हूं। I am the best, मैं श्रेष्ठ हूं, श्रेष्ठ हूं, श्रेष्ठ हूं। कामयाबी की तरफ बढ़ना है तो अपने आप में ऐसे बीज बोओ, अपने भीतर की ज़मीन में ऐसी फसलें बोओ। और अगर आध्यात्मिक जीवन की तरफ बढ़ना है तो क्या कहो, मैं एक सत्य चैतन्यमयी दिव्य आत्मा हूं। क्या हूं मैं? कौन सा अफर्मेशन डालें अपने भीतर? सब बोल लो, मैं सत्य चैतन्यमयी दिव्य आत्मा हूं, या मैं सत्य चैतन्यमयी आनंदमयी आत्मा हूं। दूसरा अफर्मेशन डालो, मैं खुद भी खुश रहता हूं, दूसरों को भी खुश रखता हूं। तीसरा अफर्मेशन रोजाना अपने आप में डालो, मैं अपने हर सोच, शब्द और व्यवहार से दूसरों को सुख देता हूं। मैं अपनी हर सोच, शब्द और व्यवहार से दूसरों को सुख देता हूं। व्यवहारिक जीवन की तरफ बढ़ना है तो अपने भीतर अफर्मेशन डालो, ईश्वर मेरे साथ है, ईश्वर मेरे साथ है, ईश्वर मेरे साथ है। मेरा हर कर्म ईश्वर को समर्पित है, मेरा हर कर्म ईश्वर को समर्पित है। हमने जैसा अंदर में बोया है वो कई गुना होकर के हमारे भीतर से वापस फसलों के रूप में लौट कर आएगा। इसलिए कहता हूँ अफर्मेशन और पॉजिटिव थिंकिंग का अपना पॉजिटिव प्रभाव आता है। इसलिए हमेशा अपने आप से कहो, जैसे अपने आप को अब जगाने के लिए हम अफर्मेशन कैसे दे रहे हैं? I am a creative person, I am a creative person, I am a creative person, I am confident person, I am confident person, I am confident person, I am successful person, I am successful person, I am successful person. ये बार बार जो हम अपने भीतर डाल रहे हैं ना, वो क्या होगा? कल का भिखारीपन मिट जाएगा और अंदर से सम्राट जग जाएगा। और अंतिम बात ये और सुझाव दूंगा कि केवल अफर्मेशन ही मत दो, बल्कि विजुअलाइजेशन भी करो, अर्थात उसे देखो भी, अपनी आंखों के सामने वैसा होता हुआ देखो भी, उसे महसूस भी करो। जैसे बीमार आदमी अपने आप से कह रहा है मैं स्वस्थ हूं, स्वस्थ हूं, अब वो स्वस्थ होता हुआ महसूस भी करे, अपने शरीर से रोगों को निकलते हुए भी महसूस करे। ये जो विजुलाइज हो रहा है, ये विजुअलाइजेशन हमारे भीतर के पावर को क्रिएटिव करेगा और हमें स्वस्थ करने में हमारी मदद करेगा। आजकल तो हमारे देश के एक महान राष्ट्रपति अब्दुल कलाम साहब ने तो दुनिया भर में घूम घूम कर कहा है, ए युवाओं तुम ऊंचे सपने देखो, बड़े सपने देखो, महान सपने देखो। ये सपना क्या है? ये विजुअलाइजेशन है। ये ऊंची चीज़ों को अपने सामने होते हुए तुम देखो। एक बहुत पॉपुलर किताब आई है द सीक्रेट, रहस्य के नाम से। उसके लेखक ने उसमें यह लिखा है कि साहब मैंने बचपन में जब मैं किशोर अवस्था में पेंटिंग का काम करता था तो मैंने मेरा घर कैसा हो, तो जब मुझे क्लास में ये हेडिंग दिया गया पेंटिंग बनाने के लिए कि मेरा घर कैसा हो, तो मैंने एक पेंटिंग बनाई और मैंने बनाया कि उसमें मेरा घर कैसा हो, उसका बाहर का रूप कैसा होना चाहिए, उसके अंदर कमरे कैसे होने चाहिए, बेडरूम कहाँ होना चाहिए, और मैं कहाँ पर सोऊं, मैं कहाँ पर अपनी स्टडी करूँ, पढ़ाई करूँ, और ये सब चीज़ें उसने उस नक्शे को बना करके क्लास में रखा था। उस पर लिखा हुआ था वेरी गुड। अब बचपन में पढ़ा हुआ पाठ था, बचपन में बनाई हुई पेंटिंग थी, माँ ने भी उसे उठा करके रख दी। उस लेखक ने लिखा है कि करीब 20-22 साल के बाद जब उसने नया मकान बनाया या नया मकान खरीदा, तो उद्घाटन जब हुआ तो पुराने घर के सारे सामान और कार्टून इस घर में लाकर रखे गए। तो कहते हैं उसने ये लिखा है कि एक दिन मैं अलमारी की छत पर रखा हुआ एक कार्टून उतार रहा था कि इतने में ही वो कार्टून उल्टा हो गया और उसमें जो कागज पड़े थे वो सारे के सारे नीचे बिखर पड़े। तो मैं देख करके चौंक पड़ा कि उसमें मेरे बचपन की बनाई हुई वो पेंटिंग भी थी जिस पर लिखा हुआ था मेरा घर कैसा हो। तो उसने सामने निकाला, देखा तो देख करके चौंक पड़ा, एज इट इज, जैसा उसने अपनी पेंटिंग में विजुलाइज किया था, देखा था, उसका सारा मकान एज इट इज वैसा का वैसा उसके सामने बन करके आया था। ये है किसी भी चीज़ को अगर तुम विजुलाइज करोगे, अर्थात देखोगे, अपने नज़रिए में लोगे, बार बार अगर तुम वैसा होते हुए अपने भीतर देखोगे, महसूस करोगे, तो वैसा ही होना शुरू हो जाएगा। जैसे मान लीजिए अभी एक आपको कार खरीदनी है, मेरी ना कार खरीदूंगा, कार खरीदूंगा, अब खरीदूंगा बातें बहुत हो गई, अब क्या करो, अफर्मेशन दो, अवचेतन मन में ले जाओ, विजुलाइज करो और रोज देखो मेरी कार ऐसी होगी। अब कार ऐसी होगी, मारुति देखोगे तो क्या आएगी, मारुति, एम्बेसडर देखोगे तो एम्बेसडर और मर्सिडीज देखोगे तो मर्सिडीज। आज नहीं तो कल, भले पंद्रह साल बाद ही वो हाथ लगे, पर जब वो कार आएगी तो आप देखकर चौंक पड़ेंगे, ये वही कार थी जैसा अपनी आपने विजुलाइज करना शुरू किया था। ये है अवचेतन मन की शक्ति। हम अपने अवचेतन मन पर काम करें। Discipline, commitment, meditation, affirmation and visualisation, ये पांच सिद्धांत, पांच सूत्र मैंने आपके अवचेतन मन की शक्ति को जागृत और रूपांतरित करने के लिए बहुत प्यार से निवेदित किए हैं। इन्हें अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में लागू करें और अपने अवचेतन मन की विशिष्ट शक्ति का अपने वर्तमान जीवन के लिए लाभ उठाएं। श्री प्रभु शरण।